हेलो दोस्तों, R1 ACADEMY CLASSES में आप सभी का स्वागत है। मैं राजेश कुमार और आज हम लोग लेकर आए हैं क्लास ट्वेल्थ NCERT मैथ्स। जैसा कि हम लोग का सेशन चल रहा है एक्सरसाइज 5.5 का क्वेश्चन नंबर 12। और ये क्वेश्चन को देखने से पहले आप लोग मेरा बेसिक लॉगरिथम का फॉर्मूला का वीडियो जरूर देखिएगा, क्योंकि ये लॉग का ही सारा यहाँ पे वर्चस्व है और उसी को देखिएगा। और उसके बाद देखिए यहाँ पे हालांकि हम बेसिक फॉर्मूला लिख भी दे रहे हैं कि इसका यूज कौन सा फॉर्मूला का यूज हो रहा है। देखिए जहाँ पे लॉग एम के पावर में एन, ये फॉर्मूला का इस्तेमाल हम लोग बेसिकली कर रहे हैं ना, तो ये बेसिक फॉर्मूला का इस्तेमाल हो रहा है। लेकिन आप लोग इसको ध्यान से देखिए, जब हम कभी भी अभी बना रहे हैं 5.5 को जो भी एक्सरसाइज बना रहे हैं तो ये y is equal to इतना हो रहा है, तो ये सबको अभी हम लोग मानते चले आ रहे हैं ना। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे मानना है क्या, let u is equal to x के पावर में y और v is equal to y के पावर में x, इसको मान लेना है। अब क्या होगा, यहाँ पे इक्वेशन जो हम लोग का बना वो बना है u plus v is equal to 1, ये इक्वेशन बना। अब अगर हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे both side, differentiate, differentiate both sides with respect to x। याद रखिएगा कभी भी कांस्टेंट का जो डिफ्रेंशिएशन होता है ना वो होता है जीरो। कोई भी कांस्टेंट का हम जब डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो उसका वैल्यू होता है जीरो। और एक चीज, अब ये जो इक्वेशन है अगर इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे x के रिस्पेक्ट में तो ये हो जाएगा d u by d x plus d v by d x is equal to zero. Zero क्यों? क्योंकि वन क्या है, कांस्टेंट है, और कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, जीरो होता है। तो अब आते हैं हम लोग now u is equal to क्या माने हैं हम लोग, x के पावर में y माने हैं, ठीक है। तो x के पावर में जब y माने हैं तो यहाँ पे क्या करना है, आपको लॉग लेना है, taking log both side, taking log both side. अब क्या होगा, log u is equal to log x के पावर में y is equal to y log x। अब क्या करना है, इसको अब डिफ्रेंशिएट करना है बोथ साइड, यानी कि log u is equal to क्या आया है, y log x आया है। इसको क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है both side, differentiate both sides with respect to x। तो यहां पर हो जाएगा 1 by u d u by d x और इसको लिखेंगे d by d x y log x, हो गया। अब क्या होगा यहाँ पे, इसमें यूबी का फॉर्मूला लगाएंगे, y d by d x log x plus log x d y by d x one by u d u by d x. तो ये हो गया। अब देखिए एक चीज याद रखिएगा, लॉग एक्स का जो डिफ्रेंसिएशन होता है ना, d u by d x one by u is equal to y into one by x. देखिए लॉग एक्स का डिफ्रेंसिएशन वन बाई एक्स होता है, प्लस देखिए यहाँ पे log x d y by d x, यहाँ पे बहुत प्रिकॉशन रखना है, बहुत ध्यान से। तो यहाँ पे एक चीज देखिएगा, d u by d x is equal to u into y by x plus log x d y by d x, d y by d x हो गया। तो यहाँ पे एक चीज को ध्यान से देखिए, अब u का वैल्यू हम लोग क्या माने हैं, u का वैल्यू माने x के पावर में y, u का वैल्यू माने x के पावर में y, ठीक है, x power में y और y by x plus log x d y by d x. तो ये हो गया तुम्हारा क्या, d u by d x. Okay, तो यहाँ पे एक चीज को ध्यान देना है, ये हो गया d u by d x का वैल्यूज। नाउ अब निकालते हैं हम लोग v का, इसको अंदर लेके जाओ, यहाँ पे पहले इसको अंदर लेके जाते हैं, x power में y into y by x plus log x, है ना, और ये हो जाता है x power में y into d y by d x. देखिए ये, ये जो है ना बेसिक है, ये बेसिक है यहाँ पे, तो अगर बेस सेम है अगर यहाँ पे तो डिवीजन में क्या होता है, पावर घट जाता है, इंटू वाई प्लस एक्स के पावर में y log x d y by d x, ये होगा d u by d x. Okay, ये हो गया d u by d x is equal to x के पावर में y minus one into y, और ये हो जाएगा प्लस एक्स के पावर में y into log x into d y by d x. एक चीज़ और अब निकालेंगे हम लोग v is equal to, है ना, तो now v is equal to क्या है, v is equal to हम लोग माने हैं y के पावर में x, फिर इसमें वही चीज़ लेना है, टेकिंग Log both sides, okay. तो log v is equal to log y के पावर में x, ये हो जाएगा x log y, क्योंकि ये पीछे आ जाता है, याद रखिएगा इसको, और ये हो जाएगा log v। जो इक्वेशन मेरे पास आया है अब उसको डिफ्रेंशिएट करना है both side with respect to x। Differentiate, differentiate both sides with respect to x, 1 by v dv by dx, है ना, d by dx x log y, यहाँ पे x d by dx log y plus log y dx by dx। तो यहाँ पे देखिए इसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा x into one by y और फिर y का dy by dx plus log y, तो ये हो जाएगा one by v dv by dx। तो इसको ध्यान से देखिएगा, अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए। यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप होगा हमारा वन बाई we, तो इसको लिखेंगे dv by dx is equal to v, ये क्योंकि क्रॉस मल्टीप्लाई में भी जाएगा और ये हो जाएगा x by y plus, sorry यहाँ पे इंटू है, d y by d x plus log y, ये हो गया। अब देखिए v की जगह क्या था, y के पावर में x, तो x by y d y by d x plus log y, okay. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसको लिखेंगे हम लोग y के पावर में x by y into x d y by d x plus log y, तो इसको लिखेंगे y के पावर में x minus one into x d y by d x plus log y, ये हो जाएगा d v by d x, d v by d x, okay. तो यहाँ पे हम लोग का आया है क्या, d u by D x और d v by d x का पूरा वैल्यूज आ गया है। एक चीज़ है यहाँ पे और, y के पावर में x जो है ना, इसमें भी तो मल्टीप्लाई होगा, इस जगह में भी आएगा y के पावर में x और y के पावर में x यहाँ पे भी आएगा। तो अब क्या करना है, putting the value, Putting the value of du by dx and dv by dx in equation 1, यानी जो equation d, dy by in equation dy by sorry in equation 1 में ऊपर में जो इक्वेशन 1 है ऊपर में, ठीक है, एक मिनट मैं बैक टू जा रहा हूँ ऊपर में, देखते हैं। देखिए यहाँ पे इक्वेशन 1 है सबसे ऊपर में अर्ली में, इसको इक्वेशन 1 माना गया है ऊपर में, देखिए यहाँ पे है ना इक्वेशन 1, ये इक्वेशन है। तो इसमें हम लोग को पुट करना है d u by d x d v by d x को। और एक चीज़ ध्यान से समझिएगा, जो भी वैल्यू है, है ना, जो भी वैल्यू है इसका, इसको पुट कीजिए। देखिए y x के पावर में y minus one plus x power में y log x d y by d x plus x y के पावर में x minus one d y by d x plus y के पावर में x log y is equal to zero. तो यहाँ पे जो d y by d x है ना, इसको कॉमन ले लेना है इसमें से, ओके। तो यहाँ पे देखिए d y by d x वाला चीज़ को एक साथ कर लीजिए, एक्स पावर में y log x plus x y के पावर में एक्स माइनस वाई। अब ये जो पार्ट है, ये जो पार्ट है और ये पार्ट अगर इक्वल को साइड जाएगा तो क्या आ जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो माइनस वाई के पावर में x log y minus y के पावर में एक्स वाई माइनस वन, ये हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, आपका फाइनल आंसर आएगा। नेक्स्ट स्टेप में हम लोग निकालेंगे d y by d x is equal to minus y के पावर में x log y minus y x power में y minus one divided by x power में y log x plus x y के पावर में एक्स माइनस वन हो गया। अब इसको और मोर सिंप्लीफाइड फॉर्म में अगर लिखना रहेगा तो माइनस कॉमन लेंगे और y के पावर में x log y plus y x power में y minus one, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए x के पावर में y log x, इसको और ऊपर कर लेते हैं थोड़ा सा, प्लस एक्स वाई के पावर में x minus one, और ये हो गया d y by d x, final answer. Okay, आया आपका dy by D x. तो ये आप आंसर मिला सकते हैं और ये आपका फाइनल आंसर हो गया। तो एक चीज़ है, अगर आप लोगों को कहीं समझ में नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और लाइक करें चैनल को, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें, पॉजिटिव या फिर negative, whatever you learn from this lesson you have to comment on this comment box please, because it motivate me. So try to comment on my channel and then I improve our ourself whatever needed. तो जो ज़रूरत पड़ेगा मैं उसको ज़रूर इम्प्रूव करूँगा, जो मुझे लग रहा है कि हाँ और भी बेहतर बनाना चाहिए तो मैं और इसे बेहतर बनाने का कोशिश करूँगा। तो ओके, थैंक यू।